Hey guys alright, अगर आप भी इंस्टाग्राम पे अपनी फोटो को अपलोड करते हो then उसकी क्वालिटी तो लॉस हो ही जाती है, क्योंकि इंस्टाग्राम थोड़ा सा फोटो को कंप्रेस करके ही अपलोड करने देता है, क्योंकि जितने साइज की आपकी फोटो होती है उतने इंस्टाग्राम पे नहीं हो पाती है। ठीक है, तो ये तो एक प्रॉब्लम है ही। लेकिन अगर आप अपनी फोटो को इंस्टाग्राम पे अपलोड करते हो एंड उसका कलर फेड हो जाता है, डीसेचुरेटेड हो जाता है, तो वो कैसे होता है एंड इसको सही कैसे किया जा सकता है। अगर आप lightroom मोबाइल ऐप के अंदर अपनी फोटो को एडिट करते हो तो आप देखते हो कि जब फोटो lightroom में कुछ और ही दिखता है, मतलब एडिट हो जाने के बाद फोटो बहुत ही मस्त दिखता है, लेकिन जैसे आप इंस्टाग्राम पे अपलोड करते हो वो फोटो जो है डीसेचुरेटेड हो जाता है, यानी कि उस फोटो में सेचुरेशन जितना होता है उतना आपके इंस्टाग्राम में नहीं दिखता है। तो वो कैसे सही करना है, इसकी एक क्या सीक्रेट है, ये जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए। ऐसा वीडियो आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेगा, ये मैं फर्स्ट टाइम ऐसा वीडियो बना रहा हूँ, तो ये वीडियो पूरा देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पे आपको इसी तरह की photo editing से रिलेटेड वीडियो मिलती रहती है। एंड हाँ गाइज, हमने अपने टेक चैनल का टेक एंड व्लॉग वीडियो बनाता हूँ, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप प्लीज उसको सब्सक्राइब कीजिए एंड अपने भाई को सपोर्ट कीजिए। So without any further delay guys, let get started.
Okay so guys, जैसा कि अभी आप लोग देख पा रहे हो कि हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं एंड हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कलर स्पेस के बारे में। आप सुनकर कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइए कि कलर स्पेस क्या होता है। आप जब अपनी फ़ोटो को इंस्टाग्राम पे अपलोड करते हो या फिर किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे अपलोड करते हो तो आप देखते हो कि आपकी फ़ोटो की क्वालिटी, मतलब क्वालिटी तो कोई भी, मतलब इंस्टाग्राम पे भी अगर आप अपनी फ़ोटो को अपलोड करोगे तो वो थोड़ा सा कॉम्प्रेस करके ही अपलोड करने देगा, क्योंकि उसकी जो साइज़ होती है वो इंस्टाग्राम की साइज़ में ही अपनी फ़ोटो को अपलोड करता है। ठीक है, तो वैसे आपकी फ़ोटो क्रॉप भी हो जाती है, तो वो एक अलग बात है। लेकिन गाइज अगर आप अपनी फ़ोटो को इंस्टाग्राम पे या फिर कहीं भी अपलोड करते हो तो आप देखते हो कि कलर जो है थोड़ा सा डीसेचुरेटेड हो जाता है। जो कलर पहले से होता है फ़ोटो के अंदर वो कलर थोड़ा सा फेड, मतलब सेचुरेशन उसका कम हो जाता है। मैं आपको लाइव एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ, आप ऐसे नहीं समझ पाओगे। अब देखो, हमने यहाँ पे इंस्टाग्राम को ओपन कर लिया। इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद हम अपने प्रोफाइल के अंदर चलते हैं। यहाँ पे नेट काफ़ी ज़्यादा स्लो है तो ये शायद अभी नहीं खुल पाएगा। सो कोई नहीं, आपको यहाँ से प्लस के आइकॉन पे क्लिक करना है। यहाँ से आप अपनी फ़ोटो को ऐड मतलब पोस्ट करते हो, फीड पोस्ट फीड पोस्ट पे क्लिक करेंगे एंड ये हमारी एक रिसेंट फ़ोटो है। आप देख पा रहे हो कि ये फोटो है हमारी। एंड अभी इस फोटो में आप देख पा रहे हो कि कलर कितना मस्त यहाँ पे दिख रहा है। कलर आप देख पा रहे हो फोटो के अंदर बहुत ही अच्छा है। लेकिन जैसे ही हम यहाँ पे नेक्स्ट कर रहे हैं, देखो यहाँ पे जैसे नेक्स्ट किया इसका कलर जो है डीसेचुरेट हो गया। मतलब जो कलर पहले से दिख रहा था वैसा कलर यहाँ पे अब नहीं दिख रहा है। अगर हम यहाँ पे कुछ भी करें तो ये वो कलर अब फिर से आ नहीं सकता, जो कलर चला गया वो नहीं आ सकता। देखो ऐसे अगर अगर हम अभी बैक करेंगे तो देखना ये पहले का जो कलर है वो कितना मस्त यहाँ पे दिख रहा है। एंड जैसे नेक्स्ट कर रहे हैं ये डिसेचुरेट हो जा रहा है। तो ये क्यों हो रहा है? तो गाइस ये हो रहा है कलर स्पेस की वजह से। तो ये कलर स्पेस कैसे सही होगा? जब आपने फ़ोटो को आप lightroom के अंदर या फिर फोटोशॉप के अंदर रीटच करते हो, ये lightroom एंड फोटोशॉप के ही अंदर दो मतलब ये टूल दिए हैं, टूल मतलब ये एक सेटिंग है जिसमें आप कलर स्पेस को चेंज कर सकते हो।
तो ये कलर स्पेस क्या है चलिए हम आपको बताते हैं। सबसे पहले lightroom मोबाइल ऐप को ओपन करेंगे। यहाँ पे देख पा रहे हो कि हमने lightroom मोबाइल को ओपन कर लिया। आप देख पा रहे हो ऑल फोटोज़ के अंदर आपको जाना है। कोई सा भी अगर आपने फोटो इंपोर्ट कर रखा है तो सिंपली आपको फोटो को ओपन करना है। जिस भी फोटो को आपने एडिट किया है सिंपली आपको एक्सपोर्ट, देखो जैसे कि हमने लाइव एग्जांपल जैसा मैंने बताया, इसी फोटो को हम ऐड करते हैं जो हमने आपको दिखाया एंड दोबारा से आपको इसी फोटो को अपलोड करके दिखाएंगे, ठीक है। तो हम यहाँ से बैक करते हैं ज़रा एंड इसी फोटो को हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं ताकि आप और भी अच्छे तरीके से समझ पाओ, ठीक है गाइज। तो हम यहाँ से फ़ोटो को कर लेते हैं ऐड। तो गाइज अभी आप लोग देख पा रहे हो कि हमने इस फोटो को जो है lightroom ऐप के अंदर ऐड कर लिया। यहाँ से हम इस फोटो को ओपन कर लेंगे और ये फोटो गाइज आपको बता दें कि हम lightroom ऐप के अंदर ही एडिट किए थे, तो इसका ट्यूटोरियल भी मैंने बना ही रखा है, शायद बनाया कि नहीं ख्याल नहीं है। अगर आपको चाहिए तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करना। यहाँ पे गाइज आपको एक काम करना है, जब आप फोटो को एक्सपोर्ट करते हो मतलब कि यहाँ से सेव करते हो तभी आपको कलर स्पेस को आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। वो कलर की जो प्रॉब्लम है डीसेचुरेटेड होने की वो यहीं से होती है। तो सिंपली आपको शेयर पे क्लिक करना है, then यहाँ पे आपको सेव टू डिवाइस अभी नहीं करना है, आपको जाना है यहाँ पे एक्सपोर्ट एज के ऑप्शन पे, ठीक है। एक्सपोर्ट एज पे क्लिक करना है। Then यहाँ पे D N G by default शायद सिलेक्टेड रहेगा तो आपको यहाँ पे जे पी जी कर लेना है, ठीक है। जे पी जी कर लेने के बाद आपको नीचे की ओर आना है। यहाँ पे देख पा रहे हो कि अच्छे से दिख नहीं रहा, तो सिंपली आपको यहाँ पे एक मोड ऑप्शंस का एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। मोड ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है एंड आपको नीचे आना है गाइज। नीचे आओ, यहाँ पे आपको एक कलर स्पेस मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे पता नहीं पूरा स्क्रीन क्यों नहीं शो कर पा रहा है, ये मुझे भी समझ नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे गाइज एक कलर स्पेस का ऑप्शन मिलेगा सबसे लास्ट में, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है एंड आपका जो है शायद ये रहे, देखो कलर आपका डिसेचुरेट हो रहा है तो इन तीनों में से कोई भी सिलेक्ट होगा, ठीक है। या तो होगा डिस्प्ले पी थ्री या फिर एडोबी आर जी बी या फिर प्रो फोटो आर जी बी। अगर ये तीनों सिलेक्टेड है तो आपका कलर जो है डिसेचुरेट हो जाएगा जब आप इंस्टाग्राम या फिर कहीं भी अपनी फ़ोटो को अपलोड करोगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है एस आर जी बी, क्योंकि सारे डब्ल्यू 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 का मतलब वर्ल्ड वाइड वेब के जितने भी प्लेटफॉर्म है वो सारे S R G B colour space ही सिलेक्ट कर, मतलब वो वो लोग सपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो आप कहीं भी अपलोड करोगे अगर आपका S R G B select है तो आपका जो कलर फोटो के अंदर रहेगा सेम वैसा ही अपलोड होगा। तो देखो हम इसमें एस आर जी बी इसको कर देते हैं। Then अब यहाँ से इसको हम एक्सपोर्ट करते हैं तो देखना गाइज हमारी फ़ोटो में क्वालिटी मतलब वो जो पहले से कलर स्पेस की प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो हम यहाँ पे बैक जाते हैं। Then अब इस फोटो को गाइज हम सेव करते हैं। तो ये प्रिपेयरिंग हो रहा है, ये फोटो यहाँ पे सेव हो गया। आप बैक जाते हैं। अब गाइज यहाँ पे कट करते हैं, इंस्टाग्राम को ओपन करते हैं। इंस्टाग्राम के अंदर आने के बाद देखो अब ये वाला फ़ोटो मैं यहाँ से एक बार बैक जाता हूँ। Then यहाँ से ऐड पे क्लिक करूँगा, फीड पोस्ट, एंड दोबारा आप देख पा रहे हो कि ये वाला फोटो आ गया। ये फोटो पहले का था एंड ये जो है अभी हमने सेव किया वो फोटो है। एंड जैसे यहाँ पे हम नेक्स्ट करेंगे, देख पा रहे हो कि कोई भी कलर डिसेचुरेट नहीं हुआ।
कोई भी कलर आप देख पा रहे हो गाइस कि डिसेचुरेट नहीं हुआ, जो कलर पहले से फोटो के अंदर था ये देख पा रहे हो ये कलर है पहले, एंड जैसे नेक्स्ट करें वही कलर है। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। I think इसके ऊपर यूट्यूब पर कोई वीडियो नहीं बनाया था। हाँ, बहुत सारे अदर कंट्री के चैनल्स थे जो इंग्लिश में वीडियोस थी, मैंने कुछ वीडियो को देखकर सीखा भी, लेकिन वो लोग फोटोशॉप में बताए थे, lightroom में कोई भी नहीं बताया था। तो ये मेरा पहला वीडियो था। I hope guys ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। एंड अगर आपको कोई भी दिक्कत हो तो इस वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करना, हम आपकी हर कमेंट का रिप्लाई करते हैं। एंड गाइस हमने अपने सेकंड चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, प्लीज़ आप उसको सब्सक्राइब कीजिए एंड अपने भाई को सपोर्ट कीजिए। तो फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, take care, bye bye.